Best AC in India 2021 है मित्सुबिशी हैवी ड्यूटी। क्या कूलिंग, क्या मजा।
और इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन
छोड़ यार। हाँ तो मैं क्या कह रहा था, क्या कूलिंग
और मेंटेनेंस या वारंटी।
अगर आप भी कुछ ऐसे ही सोचते हैं तो ये Video है आपके लिए, क्योंकि इस Video के अंदर हम हर डिटेल्स के बारे में बात करेंगे जो आपके लिए जाननी बहुत ज़रूरी है। हेलो दोस्तों, welcome to my channel VMone। मेरा नाम है विनीत और आज मैं आपको बताऊंगा Best ACs in India 2021। दोस्तों, इससे पहले भी मैंने एक AC पे Video बनाया था जिसमें मैंने सैमसंग, एलजी और पैनासोनिक जैसे ब्रांड्स को कवर किया था। अगर आपने वो Video अभी तक नहीं देखा तो आप उसे भी जरूर देखिए। लेकिन इस Video के अंदर मैं आपको सिर्फ प्रीमियम AC ब्रांड्स के बारे में बताऊंगा और उनका कंपैरिजन करके आपको ये बताऊंगा कि Best AC इस समय कौन सा है 2021 में, और आपको ऐसा एनालिसिस दूंगा जिसे देख के आप हैरान हो जाएंगे, क्योंकि हम में से कोई भी AC की इलेक्ट्रिसिटी पे 800 रुपीज पर मंथ कभी खर्च नहीं करता। हमारा बिल ज्यादा आता है और आईसी लेबल और ब्रांड्स हमें बहुत कम प्रॉमिस करते हैं। ऐसा क्यों होता है, इसे जानने के लिए आपको सिर्फ दो चीजें करनी पड़ेंगी। इस Video को बिना स्किप करे एंड तक देखना होगा और इस Video के एंड में आपके लिए एक मैसेज है, उसे भी बहुत ध्यान से सुनना होगा। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये चैनल आपका है, आपके भरोसे चलता है। प्लीज मुझे सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करें इस चैनल को। और अगर आप कुछ डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से कुछ भी खरीदेंगे तो आपके प्राइस को चेंज करे बिना इस चैनल की बहुत ज्यादा हेल्प होगी। और दोस्तों, इस Video को शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ बहुत Important Points बताना चाहता हूं ACs के बारे में, जो आपके लिए जानने बेहद जरूरी हैं। उन पॉइंट्स को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं साइज ऑफ द AC के बारे में। अप टू 130 स्क्वायर फीट्स तक के रूम के लिए आपको 1 टन का AC चाहिए। 130 से लेकर 200 स्क्वायर फीट्स के लिए आपको 1.5 टन का AC चाहिए और 200 से लेकर 300 स्क्वायर फीट्स तक के रूम के लिए आपको 2 टन का AC चाहिए। ऑफकोर्स ये फिगर्स चेंज होंगी अगर आपके रूम के ऊपर डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है या आपका रूम टॉप फ्लोर पे है। इन सब चीज़ों के लिए आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं, या तो कमेंट सेक्शन में या फिर मेरे इंस्टाग्राम और ट्विटर हैंडल पे। मैं आपका रिप्लाई जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूंगा। अब बात करते हैं टाइप ऑफ द AC के बारे में। आपको इन्वर्टर AC तब लेना चाहिए जब आपका बिल्कुल एयर सील्ड रूम है और अगर आप 6 आवर्स तक यूज करते हैं, let's say for 4 और 5 मंथ्स, तो आपको लेना चाहिए एक 3 स्टार AC. और अगर आप 6 आवर्स से ज्यादा यूज करते हैं, let's say for 5 और 6 मंथ्स और मोर, तो आपको लेना चाहिए एक 5 स्टार इन्वर्टर AC. अगर आपका रूम एयर सील्ड नहीं है या फिर आप किसी शॉप या फिर गोडाउन के लिए AC लेना चाहते हैं तो आपको सिर्फ नॉन इन्वर्टर AC लेना चाहिए। ज्यादा जानकारी के लिए या तो आप कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन लिखें या मेरे इंस्टाग्राम और ट्विटर हैंडल पे मुझे क्वेश्चन करें, मैं आपका जवाब जल्दी से जल्दी जरूर दूंगा।
Indian season energy efficiency ratio यानी I S E E R, जिसे हम जनरली Star Rating कहते हैं, 5 स्टार या 3 स्टार देख के हम अपना AC तो ले आते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं देखना कि उसके ऊपर जो पावर कंजम्पशन लिखी हुई है per year, that is actually taken from test conditions, और वो सिर्फ 1600 आवर्स यानी लगभग 6 घंटे रोज AC चला के टेस्ट कंडीशंस पे चेक करी गई है। उसकी अच्छी जानकारी के लिए ये ग्राफ देखिए। मैं इस एग्जाम्पल के अंदर एक 1.5 ton 5 star AC ले रहा हूं जिसकी आईसी रेटिंग है 5 और वो कंज्यूम करता है 800 units of electricity in a year. इस AC के अंदर आपको 1300 वॉट की कंप्रेसर मोटर देखने को मिलेगी। अब इसी AC की अगर मैं बैकवर्ड कैलकुलेशन करूं तो हमें यह पता चलता है कि ये AC 800 यूनिट्स कंज्यूम कर रहा है सिर्फ 615 वॉट्स की मोटर को रन करके, यानी कंप्रेसर की मोटर सिर्फ 615 वॉट एवरेज में काम कर रही है पूरे साल। इसका सीधे शब्दों में मतलब ये हुआ कि अगर आपका AC पूरे साल 50% कैपेसिटी पे रन करे तो आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल 800 यूनिट्स पर ईयर आएगा। क्या ऐसा रियल वर्ल्ड में हुआ है? क्या आपका AC की इलेक्ट्रिसिटी का बिल सिर्फ 600 रुपीज पर मंथ आया है? एक इन्वर्टर AC ज्यादा से ज्यादा आपकी 25% तक की बिजली की बचत कर सकता है। कोई भी कंपनी कितना भी प्रॉमिस करे, लेकिन सारे प्रॉमिसेस फेक और मिसलीडिंग है कि आपकी 50% या 60% इलेक्ट्रिसिटी सेविंग होगी। उस बेसिस पे हम यही कैलकुलेशन दोबारा करते हैं और देखते हैं कि आपको एक्चुअली में बिजली का बिल कितना आएगा। मैं उसी एग्जाम्पल AC और 1600 आवर्स की एक्चुअल कैलकुलेशन करके आपको दिखाता हूं। ये AC 2080 यूनिट्स कंज्यूम करेगा इन अ ईयर 100% कैपेसिटी पे रन करने पे। इन्वर्टर AC जो बचत करेगा 25% की, अब हम इसमें से वो माइनस करेंगे और रिजल्ट आता है 1560 यूनिट्स पर ईयर। इसका मतलब ये हुआ कि आईसीर लेवल की पावर कंजम्पशन से लगभग दुगना ज्यादा। एक कॉस्ट जो हम हमेशा भूल जाते हैं वो है installation charges. Brands generally charge करते हैं 1000 to 2000 rupees as installation charges, plus उसके ऊपर आपको देने पड़ते हैं 3000 से लेके 4000 rupees for copper pipe, stands etcetera. इसके अलावा आपको स्टेबलाइजर भी लेना पड़ेगा इन्वर्टर AC के लिए। ब्रांड चाहे जितना मर्जी क्लेम करे कि उनका AC Stabilizer Free Operation आपको देगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। इसीलिए चाहे आप दिल्ली में रहते हो चाहे बॉम्बे में, आपके एरिया में इलेक्ट्रिसिटी फ्लक्चुएशन हो या ना हो, आपको एक इन्वर्टर AC का स्पेशल स्टेबलाइजर लेना ही पड़ेगा। इसलिए अपने AC की कॉस्ट के अंदर 7 से 8000 रुपीज ऐड करके चलें, वो होगी आपकी असली AC की कॉस्ट। किसी भी AC में इंडोर यूनिट के दो नॉइज लेवल्स होते हैं, लोएस्ट और हाईएस्ट। आपको लोएस्ट देखना है और अगर वो 40 डेसिबल से ऊपर है तो वो AC बिल्कुल मत लीजिए, क्योंकि वो आपको रात को सोते समय परेशान करेगा। जितना 40 डेसिबल से नीचे होगा उतना ही ज्यादा बेहतर होगा। और लास्ट में दोस्तों, अच्छी सुनाई देने वाली टेक्नोलॉजीज पे बिल्कुल ज्यादा ध्यान ना दें, आपको ध्यान देना चाहिए जो मैं प्रोज एंड कॉन्स बताने जा रहा हूं उस पे।
इस Video के अंदर मैं टॉप फाइव नहीं बल्कि टॉप फोर एसीज बताऊंगा और Best ac in India 2021 की मेरी लिस्ट में नंबर फोर पे आता है डाइकिन का 1.5 टन 5 स्टार AC, जिसे कहा जाता है 1.5 टन, लेकिन एक्चुअली में ही है 1.42 टन AC. ऑब्वियसली ये एक इन्वर्टर कंप्रेसर AC है और इसके अंदर आपको 100% Copper Condenser देखने को मिलेगा। ये AC कोनाडा एयर फ्लो के साथ आता है, इसका मतलब ये है कि आपको एयर फ्लो इस AC से बहुत ज्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। इस AC के अंदर आपको न्यू स्विंग टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलेगी, इसका मतलब ये है कि आपको फोर वे एयर फ्लो देखने को मिलेगा। एक खास बात इस AC के अंदर ये है कि इकोनो मोड के साथ आता है और इसका मतलब ये है कि आप घर में अगर कोई बड़े अप्लायंसेज और चलाएंगे AC के चलाते समय तो आपका AC कम वोल्टेज पे काम करना शुरू कर देगा ताकि वोल्टेज फ्लक्चुएशन से आपके AC पे कुछ बुरा असर ना हो। इस AC के कंडेंसर के ऊपर एंटीबैक्टीरियल कोटिंग करी गई है जिससे कंडेंसर कॉइल्स के ऊपर सेडिमेंट और सॉल्ट इकट्ठा नहीं होगा। इस AC की आईसी रेटिंग है 4.7 और डाइकिन के हिसाब से ये AC कंज्यूम करता है 824 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पर ईयर। तो चलिए हम देखते हैं कि ये AC कितनी पावर कंज्यूम करेगा आपके घर में। इस AC के अंदर लगी है 1650 वॉट की मोटर, 6 आवर्स और 6 मंथ्स रोज चलाने पे ये AC कंज्यूम करेगा 1780 यूनिट्स और 8 आवर्स और 8 मंथ्स चलाने पे ये AC कंज्यूम करेगा 3170 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। ये थी 100% एफिशिएंसी पे कैलकुलेशन। अब हम 25% पावर कंजम्पशन कम कर देते हैं जो कि इन्वर्टर AC हमें प्रॉमिस करता है। तो 6 आवर्स और 6 मंथ्स की कैलकुलेशन आई 1335 और 8 आवर्स और 8 मंथ्स की कैलकुलेशन आई 2380, जबकि आपको स्टार लेवल पे देखने को मिलेगी 824 यूनिट्स पर ईयर। इस AC की लोएस्ट नॉइज लेवल्स हैं 35 डेसिबल्स और डाइकिन आपको देता है इस पे 1 ईयर की कॉम्प्रहेंसिव, 1 ईयर की एडिशनल कंडेंसर पे और 10 इयर्स की वारंटी कंप्रेसर पे। इस AC को आप खरीद पाएंगे इस समय 41,500 रुपीस का। और अब हम बात करते हैं प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। डाइकिन का ये AC अच्छा है एक छोटे रूम के लिए, let's say about 160 170 square feets के रूम के लिए this is a perfect AC। लेकिन देयर आर टू कॉन्स। ये एक छोटे कैपेसिटी के साथ आता है और इसके अंदर आपको पावर कंजम्पशन भी ज़्यादा देखने को मिलेगी। बट अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं और आपका रूम छोटा है तो लिंक मैंने दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप इसे ज़रूर चेक करिए। Best ac in India 2021 की मेरी लिस्ट में नंबर 3 पे आता है हिताची का 1.5 टन 5 स्टार AC। ये एक्चुअली में 1.5 टन AC ही है क्योंकि आपको इसमें कूलिंग कैपेसिटी मिलती है 5275 वाट्स। हिताची का ये AC एक्सपेंडेबल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी पे काम करता है, यानी आप इसे कम और ज़्यादा दोनों कैपेसिटी पे रन कर सकते हैं। इस AC के अंदर आपको 100% Copper Condenser कॉइल देखने को मिलेंगे और एक ऑटो फिल्टर क्लीनिंग टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलेगी।
जो फिल्टर को अपने आप ही क्लीन करती रहेगी। और इसका filter super fine mesh material का बना है। अगले दो फीचर सिर्फ फैंसी नाम है, उस पर आप बिल्कुल ध्यान ना दें, वो हैं स्टेपलेस कंप्रेसर कंट्रोल और पेंटा सेंसर। इनका बेसिकली काम वही है जो मैंने आपको पहली दो टेक्नोलॉजीज का बताया, सिर्फ इसको बहुत ही बढ़ा चढ़ा के अलग तरीके से बताया गया है। पर अच्छी बात यह है कि इसकी कंडेंसर कॉइल जो है वो 100% ग्रूव्ड कॉपर की बनी है और condenser fin super slit fins हैं जो कि ओवरऑल कंडेंसर की लाइफ को इंक्रीज करेंगे। हिताची का ये AC आता है 4.55 आईसी रेटिंग के साथ और कंज्यूम करता है 897 units of power as per the IC label. तो चलिए अब हम चेक करते हैं कितनी पावर कंजम्पशन होगी इस हिताची AC से। सिक्स आवर्स और सिक्स मंथ्स रोज चलाने पे ये AC कंज्यूम करेगा 1660 यूनिट्स ऑफ पावर और 8 आवर्स और 8 मंथ्स रोज चलाने पे ये AC कंज्यूम करेगा 2955 यूनिट्स ऑफ पावर। ये कैलकुलेशन 100% कंजम्पशन पे है, तो चलिए इन्वर्टर AC का बेनिफिट 25% इससे माइनस कर देते हैं। सिक्स आवर्स और सिक्स मंथ्स का रिजल्ट आया 1245 यूनिट्स और 8 आवर्स और 8 मंथ्स का 2215 यूनिट्स। सर्टेनली आईसीर लेबल के 897 यूनिट से ये दोनों ही ज्यादा हैं। 34 डेसिबल्स के लोएस्ट नॉइज लेवल्स के साथ आता है ये हिताची AC और कंपनी आपको देती है इसके ऊपर 2 इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी, 5 इयर्स की वारंटी ऑन पीसीबी और 10 इयर्स की on compressor, and that is very impressive. इस AC को आप खरीद पाएंगे 42,500 रुपीस का इस समय। और अब हम बात करते हैं प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। बहुत अच्छी कूलिंग, बहुत ही साइलेंट ऑपरेशन और इसके अंदर बहुत ही शानदार वारंटी आपको देखने को मिलती है हिताची की तरफ से। लेकिन there is one small con, इस AC के कंप्रेसर के अंदर जो रेफ्रिजरेंट यूज हुआ है वो है R four one zero A, not R thirty two. That is second best, but ये एक अवॉइडेबल कॉन है, इसलिए मैंने इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं then this is one of the best ACs that you can buy in India 2021। Best AC in India 2021 की मेरी लिस्ट में नंबर 2 पे आता है कैरियर का 1.5 ton 5 star AC, जो एक्चुअली में 1.5 टन है क्योंकि इसकी कूलिंग कैपेसिटी है 5276 वाट्स। कैरियर का ये AC four in one cooling modes के साथ आता है, जिसमें आप इस AC को चार अलग-अलग कैपेसिटी पे रन कर सकते हैं। That is very very good. इस AC के अंदर आपको डुअल फिल्टरेशन टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी, यानी आपको दो तरीके के फिल्टर्स देखने को मिलेंगे, तो आपको साफ हवा मिलनी गारंटीड है। कैरियर के इस AC के अंदर आपको 100% Copper Condenser मिलते हैं और उसके ऊपर आपको एक्वा क्लियर प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी। ये एक तरीके की कोटिंग होती है कंडेंसर कॉइल के ऊपर जो सेडिमेंट और सॉल्ट को इकट्ठे होने से रोकती है। और कैरियर AC का एक बहुत शानदार फीचर है फॉलो मी। AC में लगे प्रॉक्सिमिटी सेंसर्स आपको फॉलो करेंगे जहां भी आप रूम में खड़े होंगे और कूलिंग वहीं होगी।
इस AC की आईसी रेटिंग है 4.6 और उसी लेवल के हिसाब से 888 यूनिट्स कंज्यूम करता है ये कैरियर AC. चलिए हम देखते हैं कंजम्पशन आखिर होगी कितनी। सिक्स आवर सिक्स मंथ्स रोज यूज करने पे ये AC कंज्यूम करेगा 1620 यूनिट्स ऑफ पावर और 8 आवर्स 8 मंथ्स रोज यूज करने पे ये AC कंज्यूम करेगा 2880 यूनिट्स ऑफ पावर। ये 100% एफिशिएंसी की कैलकुलेशन है। चलिए आप इन्वर्टर AC के 25% बेनिफिट को इससे माइनस करके देखते हैं। 6 आवर्स और 6 मंथ्स का रिजल्ट आया 1215 यूनिट्स और 8 आवर्स और 8 मंथ्स का रिजल्ट आया 2160 यूनिट्स। सर्टेनली आईसी लेवल के 888 यूनिट्स से ये कहीं ज्यादा है। 38 डेसिबल्स के नॉइज लेवल वाले इस कैरियर AC के ऊपर आपको कंपनी देती है 1 ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी, 1 ईयर की additional warranty on condenser, 2 years की warranty on PCB and 10 years की warranty on compressor, and that's very impressive. इस AC को आप इस समय खरीद पाएंगे 42,000 रुपीस का। और अब हम बात करते हैं प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। ये AC अच्छा है, बहुत अच्छी वारंटी के साथ भी आता है, इसके फीचर्स भी शानदार हैं, लेकिन एक छोटी सी डिसअपॉइंटमेंट जो मुझे लगी वो ये है कि डाइकिन AC के अंदर almost same features with same, uh, motor capacity आपको नॉइज लेवल्स मिलते हैं 34 डेसिबल्स के, इसके अंदर आपको मिलते हैं 38 डेसिबल्स के। I know I am nitpicking, लेकिन ये AC वाकई बहुत अच्छा है। इसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप इसे जरूर चेक करिए। So the best AC in India 2021 की मेरी लिस्ट में टॉप करता है एक ऐसा AC जिससे आपको अच्छी कूलिंग भी मिलेगी और लोएस्ट पावर कंजम्पशन भी। मैं बात कर रहा हूं ब्लू स्टार के 1.5 टन 5 स्टार AC की। एक्चुअली में ये है 1.43 टन AC, पर इसे कहा जाता है 1.5 टन AC। ब्लू स्टार का ये AC सेल्फ क्लीन टेक्नोलॉजी के साथ आता है, यानी ये टर्न्ड ऑफ मोड में ही अपने आप फिल्टर्स को क्लीन करता रहेगा। इस AC के अंदर आपको 4D स्विंग भी देखने को मिलेगा, यानी 4 डायरेक्शनल एयर फ्लो। ब्लू स्टार का ये AC anti corrosive blue fin technology के साथ भी आता है। इसके अंदर आपको कंडेंसर कॉइल्स के ऊपर ब्लू कलर की कोटिंग मिलेगी जो सेडिमेंट और सॉल्ट को इकट्ठा होने से बचाएगी। एक शानदार फीचर इस AC का ये है कि ये आई फील टेक्नोलॉजी के साथ आता है। आपको इसका रिमोट हाथ में रखना है और ये AC रिमोट में लगे सेंसर्स को जज करके एयर फ्लो वहीं की तरफ कर देगा। ब्लू स्टार का ये AC सेल्फ डायग्नोसिस के साथ आता है। अगर इस AC के अंदर कोई भी प्रॉब्लम होगी तो आपको ये एरर कोड्स दिखाएगा, जिससे आप इसे टाइमली ठीक करा पाएंगे। इसमें आपको डीह्यूमिडिफायर और क्लाइमेट कंट्रोल जैसे फीचर्स भी देखने को मिलेंगे। ये AC 4.66 आईसी रेटिंग के साथ आता है और आईसी लेवल पे पावर कंजम्पशन दिखाई गई है 836 यूनिट्स। चलिए हम चेक करते हैं कि ये पावर कंजम्पशन कितनी सही है। 6 आवर रोज लगातार 6 मंथ्स तक यूज करने पे ये AC कंज्यूम करेगा 1460 यूनिट्स और 8 आवर्स लगातार 8 मंथ्स तक यूज करने पे ये AC कंज्यूम करेगा 2590 यूनिट्स ऑफ पावर। ये 100% एफिशिएंसी पे बेस्ड कैलकुलेशन है। चलिए इसमें से इन्वर्टर AC के बेनिफिट्स माइनस कर देते हैं। 6 आवर और 6 मंथ्स के अंदर यूज हुए 1095 यूनिट्स और 8 आवर्स और 8 मंथ्स के अंदर यूज हुए 1940 यूनिट्स। 836 यूनिट्स जो कि क्लेम करे गए हैं आईसी लेवल में, सर्टेनली ये दोनों फिगर्स उससे ज्यादा हैं।
35 डेसिबल्स के नॉइज लेवल्स के साथ आने वाले इस ब्लू स्टार AC के ऊपर आपको कंपनी देती है वन ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी, वन ईयर की additional warranty on condenser and ten years की warranty on compressor. That is good, but अगर पीसीबी वारंटी भी इसके साथ होती तो ज्यादा अच्छा होता। इस AC को आप इस समय खरीद पाएंगे 42,500 रुपीस का। और अब हम बात करते हैं इस AC के प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। ये AC रिसेंटली रिलीज हुआ है, ज्यादा कॉन्स तो मैं आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन सिर्फ एक ही कॉन बता सकता हूं, दैट इसके अंदर स्लाइटली स्मॉलर कैपेसिटी कंप्रेसर आपको मिलता है, यानी इसकी ओवरऑल कूलिंग कैपेसिटी थोड़ी सी कम है। आप अगर 170, 175 स्क्वायर फीट्स के रूम के लिए इस AC को लेना चाहते हैं then this is a very good AC, क्योंकि इसके अंदर आपको फीचर्स बहुत शानदार मिलते हैं and it is a fantastic overall AC. Links मैंने दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इसे जरूर चेक करिए। दोस्तों आज ट्वेल्थ मार्च है जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूं और आज की डेट तक मित्सुबिशी और हिताची दोनों के कोई भी 2021 मॉडल्स लॉन्च नहीं हुए। आज जो इंडिया में हिताची और मित्सुबिशी के मॉडल्स मिल रहे हैं वो 2018 या उससे पुराने मॉडल्स हैं। मैं रेकमेंड करूंगा कि आप उन्हें ना खरीदें क्योंकि आईसी रेटिंग बहुत ज्यादा बदल चुकी है और उनकी पावर कंजम्पशन बहुत ज्यादा है। आज अगर वो मॉडल्स लॉन्च होते तो उनकी पावर कंजम्पशन बहुत कम होती और ये रैंकिंग बिल्कुल डिफरेंट होती। लेकिन आपको पुराने मॉडल्स नहीं लेने चाहिए। इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शॉर्ट लिस्टेड AC की रिकमेंडेड लिस्ट है, आप उसे देखिए। और अगर आप कहीं पे कंफ्यूज्ड हैं तो इंस्टाग्राम या ट्विटर पे मुझे डीएम करिए, मैं आपका रिप्लाई 24 आवर्स के अंदर जरूर करूंगा और आपको एक सही सजेशन दूंगा अच्छा AC लेने के लिए। दोस्तों ये है कार्ड उस AC वीडियो का जो इससे पहले मैंने बनाया था, और ये कार्ड सीलिंग फैंस के वीडियो का है जो मैंने बनाया था, और अगर आपने नहीं देखा तो उसे जरूर देखिए, बहुत ही शानदार इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा मुझे। और अगर आपके कुछ डाउट्स हैं, I am always open for your questions, comment section के अंदर लिख दीजिए या फिर मेरे सोशल मीडिया पे आ जाइए। और मैं आपको मिलता हूं अपने नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी। Thank you very much.